Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे FanCode ECS T10 Bulgaria की, जो कि मैच होने वाले हैं ऐसे the black Smith versus V T M U Pleven के बीच में। तो चलिए दोनों टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। Pitch Report देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं एक बार के कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, तो इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर किए जाएंगे। इसके साथ साथ यहाँ से M C L T ten और आज से यहाँ से शारजा टी टेन शुरू होने वाला है, कि नहीं, यानी कि शारजा की दस दस ओवर्स की, यानी कि शारजा रमजान टी टेन शुरू होने वाला है। सारे मैचेस की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे, तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यहाँ से टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि ये टीम, ये मैच की टीम और अपडेट मिलेगी। साथ में यहाँ से I P L वगैरह की टीम आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल, telegram channel पर मिलने वाली है। तो telegram channel को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी लिंक अटैच कर दिया है, आप लिंक के थ्रू जाके सीधे ज्वाइन हो सकते हो। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाके सर्च करिएगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपल उसे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम आपको वहीं पर मिलने वाली है। बात करें इस मैच की, तो ये पहली मैच यहाँ से दो बजकर तीस मिनट को खेली जाएगी, दूसरी मैच यहाँ से चार बजकर तीस मिनट को खेली जाएगी। वेन्यू रहेगा ऐसे वासिल लेवस्की national sports academy Sofia. Pitch report की बात करें तो ऐसे न्यूट्रल और बैलेंस पिच रहने वाले हैं, यानी कि बैट्समैन और बॉलर्स दोनों के यहाँ से इक्वली सपोर्टेड रहेगा, तो दोनों को यहाँ से अच्छी खासी हेल्प मिल सकती है। एवरेज स्कोर की बात करें तो यहाँ से एक सौ दस रन के आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। बात करते हैं ऐसे the black Smith की, तो दो मैच के लिए दोनों ही मैच यहाँ से हार के आ रही है। सलमान खान और यहाँ से जैकब गुल ने लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग किया था, इससे पहले यहाँ से फयाज मोहम्मद ने ओपनिंग किया था। और सलमान खान वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं ओवरऑल रिकॉर्ड के हिसाब से। हालांकि पिछली दो मैच की बात करें तो पहले मैच के अंदर एक विकेट मिला था, दूसरे मैच के अंदर ग्यारह रन का स्कोर किया था, फिर भी एज अ प्लेयर एक अच्छी चॉइस बन सकते हैं, इनको लेके जा सकते हो। Jacob Gul okay okay pick रहेंगे। हालांकि लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग किए थे, एक ओवर की गेंदबाजी की थी, लेकिन परफॉर्मेंस इतना कुछ खास नहीं रहा, तो इनको आपको ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है। मोहम्मद तैयब की बात करें तो इनका भी एक मैच के अंदर एक विकेट है, तो ओवरऑल रिकॉर्ड के हिसाब से भी इतने कुछ खास नहीं है और परफॉर्मेंस के बेसिस पर भी इतने कुछ खास इफेक्टेड रहे नहीं है, तो इनको भी आपको ग्रैंड लीग वगैरह में ही ट्राई करना है। बात करते हैं यहाँ से फैयाज मोहम्मद का, तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले, इवन कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहने वाले हैं। यहाँ से दोनों ही मैच के अंदर बैटिंग से अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, हालांकि बॉलिंग से भी जबरदस्त परफॉर्मेंस दिया है। ये बंदा अगली मैच के अंदर ओपनिंग भी कर सकता है, तो यहाँ से Faiyaz Mohammad very important pick रहने वाले हैं। करीबन तीस यानी कि इकतीस की एवरेज है यहाँ से, उन्नीस मैच के अंदर चार सौ इकतीस रन कर चुके हैं। राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी आपको डेथ ओवर्स वगैरह में एक आधी गेंदबाजी कर सकते हैं, तो Faiyaz Mohammad very important pick रहने वाले हैं। उमर मलिक इंपॉर्टेंट रहेंगे यहाँ से, पहली मैच के अंदर परफॉर्मेंस इतना कुछ खास नहीं लगा, लेकिन दूसरी मैच के अंदर ग्यारह रन के दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट भी निकाला, तो ओवरऑल सड़तीस मैच के अंदर उनसाठ विकेट निकाले हुए, काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे सकता है। कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए भी एक अच्छी चॉइस बन सकते हैं ऐसे उमर मलिक। आयक गुल अहमद दिल की बात करो तो ये ये पहली मैच के अंदर हमारे कैप्टन वाइस कैप्टन रहे थे और अगली मैच के अंदर भी हम कैप्टन या वाइस कैप्टन करके जा सकते हैं। दोनों ही मैच के अंदर एक एक विकेट निकालते हुए आ रहे हैं और बैटिंग से भी करीबन चौंतीस की एवरेज है, कभी भी बैटिंग से ऊपर भी प्रमोट हो सकता है यहाँ से। हालांकि पहली मैच के अंदर वो अपने वन डाउन खेले थे, जीरो भी आउट हो गए थे। दूसरी मैच के अंदर सात रन किए लेकिन छठे नंबर पर बैटिंग किए थे। दवे पटेल को दोनों ही मैच के अंदर ओवर्स नहीं करवाए तो फिर लेने का कोई मतलब बनता नहीं। हालांकि जब भी ओवर्स करेंगे तब एक दो विकेट जरूर निकालेंगे, तो इनको ग्रैंड लीग वगैरह में एक आधी टीम के अंदर ट्राई जरूर कर सकते हो। बाकी असवाद खान के भी ओवरऑल रिकॉर्ड्स काफ़ी अच्छे, तो इनको भी टीम ने अभी तक अच्छे से यूज़ नहीं किया। I think शायद अगली मैच के अंदर आप, आपको एक दो ओवर्स करते हुए नजर आ सकते हैं और ओवर्स करवाएंगे तो ऐसे विकेट भी चटका सकते हैं या फिर ऐसे बैटिंग से प्रमोट हो सकते हैं ऊपर के साइड, क्योंकि सत्ताईस की एवरेज है, कभी भी बंदा बड़ा स्कोर कर सकता है। आई कटजल साई की कटजल्स की, की बात करें तो पंद्रह मैच के अंदर नाइन्टी नाइन रन थे, तो बैटिंग से कोई ज़्यादा इतने इफेक्टेड नहीं है, ऐसे बॉलिंग से भी इतने कुछ रिकॉर्ड नहीं है। दोनों मैच के अंदर ओवर्स भी नहीं की यहाँ से, तो आपको इनको ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है। स्मॉल लीग के लिए काफ़ी रिस्की है। आदि पटेल सात मैच के अंदर छः छः विकेट है, पाँच ओवर की गेंदबाजी की हुई थी। पहली मैच के अंदर ओवर्स नहीं की, परफॉर्मेंस करने का बिल्कुल मौका नहीं मिला। दूसरी मैच के अंदर सिर्फ एक ही ओवर्स की गेंदबाजी की, तो ये भी थोड़े से डिफरेंशियल पिक ही रहेंगे। इनको आप जो भी रिस्की खेलो तभी ट्राई कर सकते हो। बाकी स्मॉल के लिए ये भी थोड़े से रिस्की साबित हो सकते हैं। वालिद खान वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, चार विकेट निकाल दिए थे दूसरे मैच के अंदर। वैसे ओवरऑल रिकॉर्ड ठीक ठाक थे, लेकिन लास्ट मैच के अंदर चार विकेट निकालते हुए आ रहे हैं। ज़्यादातर पब्लिक लेके जाने वाली, इवन कैप्टन या वाइस कैप्टन भी करके आने वाली यहाँ से वालिद खान को, तो आप भी एज अ प्लेयर तो कम से कम जरूर लेके जाइएगा। बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दूंगा। यहाँ से सेकोंगे की करीबन सोलह की एवरेज है, तो शायद उनको बैटिंग से चांस मिल सकता है। बाकी और कोई भी प्लेयर खेलता है तो इनके स्टेट्स टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा। बात करते हैं ऐसे V T U M U play one के, तो ये भी दोनों ही मैच अपनी हार के आ रही है, तो दोनों ही टीम जो है अपनी पहली जीत की तलाश में उतरेगी। Mukul Kadian very important pick रहेंगे। इवन कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की बात करें तो इस मैच के लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। दोनों ही मैच के अंदर बैटिंग से अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, ओवर्स दो दो करवाई लेकिन विकेट एक भी मैच के अंदर नहीं मिला, लेकिन फिर भी एक एज अ प्लेयर हमारे लिए एक अच्छी पिक बनते हैं। इवन कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए भी एक अच्छी पिक बनते हैं यहाँ से मुकुल कडियान। नितिन सुनील की बात करें तो ओके ओके पिक रहेंगे, इनको आपको ग्रैंड लीग वगैरह में या फिर रिस्की खेलो तभी ट्राई करना है, आ, क्योंकि दोनों ही मैच के अंदर इतना कोई खास परफॉर्मेंस रहा नहीं अभी तक। बाकी Akshay Harikumar very important pick रहने वाले हैं। बैटिंग से पहली मैच के अंदर छब्बीस रन के, दूसरी मैच के अंदर छह रन के, करीबन अट्ठाईस के एवरेज है। सत्रह मैच के अंदर बारह विकेट है, हर एक मैच के अंदर पूरी ओवर्स करवा सकता है। पहली मैच के अंदर दो ओवर्स की, दूसरी मैच के अंदर एक ही ओवर्स की, लेकिन पूरी ओवर्स करवा सकता है। तो एज अ प्लेयर हमारे लिए हरिकुमार वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। अभी तीन बॉलर्स है जिनको आपको ट्राई करना है, तीन में से कभी किसी दो बॉलर्स को लेना है आपको, तरुण कुमार हो या फिर यहाँ से अपूर्व मिश्रा हो या फिर मोहम्मद अरहान हो। ये तीनों ने दो दो ओवर्स की गेंदबाजी की है दोनों ही मैच के अंदर, लेकिन तीनों को ही एक भी विकेट मिली नहीं है। वैसे ओवरऑल रिकॉर्ड के हिसाब से देखने के लिए जाए तो यहाँ से थोड़े बहुत बॉलिंग से रिकॉर्ड्स अपूर्व मिश्रा के अच्छे सात मैच के अंदर तेरह ओवर्स की हुई है, यानी कि हर एक मैच के अंदर पूरी ओवर्स करवाने की शक्यता यहाँ से अपूर्व मिश्रा की थोड़ी सी ज़्यादा है। तो ये तो आपकी टीम के अंदर रहने ही चाहिए। बाकी ऐसे ऑप्शंस बचता है तरुण कुमार और मोहम्मद अरहान, तो दोनों में से किसी एक को लेके जाना है। मोहम्मद अरहान जो है राइट आर्म फास्ट गेंदबाज है, तो यहाँ से डेथ ओवर्स वगैरह में डाल सकते हैं। तरुण कुमार मिडल ओवर्स के अंदर एक दो ओवर्स कर सकते हैं, तो दोनों में से किसी एक बॉलर्स को लेके जाएंगे। बाकी शिव कुमार को लेने का कोई मतलब बनता नहीं है यहाँ से, दोनों मैच के अंदर इतना कोई खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है। जी जयगम भट्ट को भी लेने का कोई मतलब नहीं बनता है, दोनों मैच के अंदर इनका भी कोई खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है। बाकी और कोई भी प्लेयर्स इतने इफेक्टेड लगे नहीं है, सहर यार मोहम्मद हो या फिर यहाँ से जैन मोहम्मद हो या फिर यहाँ से अमल थॉमस हो, तो ये भी सारे परफॉर्मेंस कर सकते हैं। ये टी टेन है, कुछ भी उलट पुलट हो सकता है, तो ये ये सारे प्लेयर्स को एक आधी टीम के अंदर ग्रैंड लीग में शामिल करना है आपको। बाकी बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स टेलीग्राम में पहुंचाने की पूरी पूरी यहाँ से कोशिश की जाएगी। यहाँ से सोहेद पुठम पुठन पुरियन को इनके रिकॉर्ड्स हैं आठ मैच के अंदर आठ आठ रन है। बाकी तीन प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स अवेलेबल नहीं है, लेकिन कोशिश की जाएगी इनके स्टेट्स अगर मिलते हैं तो। तो चलिए देख लेते हैं अभी हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकते हैं, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो विकेट कीपिंग से मैं यहाँ से एन सुनील के साथ जा रहा हूँ। बाकी ऑप्शंस तो मैंने सारे आपको बता दिए। यहाँ से दवे पटेल को आप ट्राई कर सकते हो, ओवर्स करवा सकता है और विकेट भी चटका सकता है, तो इनको ट्राई करना हो तो कर सकते हो। बाकी बैटिंग सेक्शन की बात करूँ तो ऐसे तरुण यादव हमारी टीम के अंदर रहने वाले, यहाँ से जे गुल को मैंने लिया हुआ है, यहाँ से एफ मोहम्मद को मैंने लिया हुआ है। बाकी ऑप्शंस की बात करें तो यहाँ से एस मोहम्मद वगैरह को ट्राई करना हो तो अपने हिसाब से कर सकते हो। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन की बात करते हो ऐसे एम कदियान है, यहाँ से एस खान है, यहाँ से ए हरि कुमार और यहाँ से ए अहमद डेल को मैंने लिया हुआ है। बाकी बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो मोहम्मद अरहान है, यहाँ से उमर मलिक और डब्ल्यू खान को मैंने लिया हुआ है। बाकी ऑप्शंस मैंने सारे आपको बता दिए, कुछ चेंजेस करना चाहो तो अपने हिसाब से कर सकते हो। और किसी एक प्लेयर की जगह पर यहाँ से आदि पटेल को लेना हो तो अपने हिसाब से ट्राई कर सकते हो। तो टीम अभी के लिए कुछ इस तरह से रहेगी। कडियान हमारे वाइस कैप्टन रहेंगे और वाइस कैप्टन सॉरी कैप्टन रहेंगे कडियान और वाइस कैप्टन यहाँ से अहमद डेल रहने वाले। बाकी ऑप्शंस की बात करो तो यहाँ से डब्ल्यू खान को आप वाइस कैप्टनशिप दे सकते हो, यहाँ से एस खान को दे सकते हो। तो अभी के लिए कुछ इस तरह से टीम रहेगी, लेकिन याद रहिए डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी। फाइनल लाइनअप के बाद तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी लिंक अटैच कर दिया, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाकर सर्च करेगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा, सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना। या अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हो। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नई सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी भी नहीं करते रहो। बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।